दोनों कप्तान मैच रफरी के साथ टॉस के लिए तयार इन परिस्तितियों में टॉस हारना बहुत महेंगा पड़ सकता है बहुत ही दिल्चस्प मैच होना चाहिए ये अब तो और ये हैं वो खिलाडी जो दोनों टीमों के लिए आज के मैच में खेलेंगे इनिंग की पहली गेन का सामना करते हुए खेल दिया है गाप में और ये एक राण रही खड़े है उठा के खेल दिया है गाप में गई और ये बैतरीन चौका अगली गेन कहा मारेंगे वोई फिल्डर मौजुद नहीं वहाँ और गेन सीमा रेखा के पार बॉल पे चका मार देंगे मजबूर किया वल्लेबास को वो शाट खिलने के लिए और बॉल फी धी वाजी करनी होगी यहाँ पैतरीन टाइमिंग और गेन सीमा रेखा के पार चार रन हवा में उठातिया है और ये छे रन कोई मौका नहीं था वहाँ फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सते पुंदा शॉट लाजवाब प्लेस्मेंट फील्डर तो वहाँ दर्शक बने रहे गए कि अधर मौजूद पहुत ही बड़ा सिक्स मानों कह रहे थे कि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं कि देगी कीपर का कॉंच्पूनेर फील्ड और ये नॉट आउट इठा के खेल दिया है गाप में गई और ये बैतरीन चौका इठा के खेल दिया है शांदार बल्ले बाजी और ये छे रन बहुत ही अच्छा अर्दशा तक काफी दिनों से ये फॉर्म में नहीं चल रहे थे पर आज ये बहुत अच्छा मैसूस कर रहे होंगे इठा दिया है चे रन जैसे ही बैक पे लगी थी कोई दो राए नहीं था कोई सदेह नहीं था कि ये चे रन है और नियन तरण के साथ गेन बाजी करनी होगी यहां गेन हबा में खेला है लेकिन फील्डर वहाँ पर मौझूद काफी निरास लग रहे हैं अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गल्ती फिर न दो राए खराब शॉर्ट बल्ले बाज़ दो आरा और फील्डर के लिए आसान सा कैर हवा में खेल दिया था ठीक तरह टाइम नहीं कर पाए थे यहां और ये आउट काफी निरास लग रहे हैं अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गल्ती फिर न दो राए ऐसे फॉर्म में खेल रहे हैं यहां मानों सिर्फ चौकों और छकों में ही दिल्चेस पी रखते हैं एकने मिल रही है उन्हें फिल्ड लगा रखी थी ऐसी ही शॉट के लिए और बल्लेबास सीधा फिल्डर को कैश दे बैठे बहुत ही अच्छी रणनी थी बॉलर की मजबूर किया बल्लेबास को उस शॉट खिलने के लिए और बॉल सीधी एज लेते हुए फिल्डर के हाथ में पूरी तरह मिस्स किया वहाँ और यह मैक्सिमम गेंज आएगी बाउंडरी के उपर से चक्के के लिए वाह क्या बात है बड़े ही बतकिस्मत रहे वहाँ बड़े ही प्यारी गेम थी इस बॉल पर विकेट जरूर मिलनी चाहिए थी होगी यहाँ हैलारान टेजी से लेते हुए जबर्दा सपीर लेकिन अमपायर ने दिया नाट आओ कमाल का यह शौर चौका मिलेगा और यह बोल्ड वाह क्या गेन थी बिल्कुत समझ नहीं पाये बल्लिबाज निराश होकर पैवलिन के तरफ लटते हुए और यह छे रन दर्शकों में किसी को लेना पड़ेगा यह कैच हवा में शौर्ट खिला है वाफ फिल्डर मौजूद नहीं चार रन बल्ले के बीच से निकला यह शौर्ट क्राउड में जा गिरेगा शानदार शौर्ट दिल खुश हो गया यह शौर्ट देखकर प्रेट को नियंदरन में लाने के लिए वाफ क्लीन बाच्विंग छे रन पार पर यह स्पन गेन बाजी बहुत ही अच्छा के लेक्शिंग और यह संपिंग पवेलियन का लंबा रास्ता तैय करना पड़ेगा बल्ले बास को आप बहतरीन फील्डिंग अपनी दीन के लिए जरूर कुछ रन बचाएं कॉंसिदेंट शॉट सीथा पाउंडरी की तरफ वहत ही नजाकत से उठादिया है वहां चे रन पार शॉट बल्ले बास का और यह चे रन पूरी थाकर से खेला गया यह शॉट और यह पूरे छे रन गजाला प्रहाद बल्ले बास का छे रन और यह मपसिमम गेंड चाएगी बाउंडरी के उपर से और टे कर जाएगी 6 बास अपसेट हो चुके है क्रीस पर दोनों ने पिच को अच्छी तरह समझ लिया है क्या शॉट लगाया है बल्ले बास ने सारे फील्डर्स बस गेंड को दर्शकों के बीच जाते हुए देख सकते हैं इनिंग की आखरी बॉल ये रही आपके सामने बल्ले के बीच से निकला ये शॉट क्राउड में जा गिरेगा इनिंग्स की समापती सलामी बल्ले बासों को जल्दी पैड अप करके वापस क्रीस पर उतरना होगा तो लक्षी हमारे सामने है देखते हैं क्या इस लक्षी को पास सकती है बैटिंग टीम शुरुवाती विकेट्स बहुत ज़रूरी होंगे फील्दिंग टीम के लिए हमें यहां अच्छा मुकाबला देखने मिल रहा है विकेट्स तेज गेन बास को लाया जा रहा है इस छोर से इनिंग की पहली गेन का सामना करते हुए लाइन और लेंक्ट मापने में तो एक जच्चिन नहीं लगाते यह बहुत ही बढ़िया सिक्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् अगर इसी तरह मारते रहे तो बॉल चेंज करने की नौवत आजाएगी बहुत ही खुबसूरत बंपरी जबर्दस शॉट कोई नहीं रुपाएगा इस गेन्स को बांटी जाने से इताके खेल दिया है शांदार बल्लेबाजी और यह चेरन कि उनका फेवरिट एंड होगा अपने चक्र व्यूम में फासा बल्लेबाज को बहुत ही बढ़िया गेन्स बाजी बॉलर ने तो बल्लेबाज को वापसी का रास्ता दिखा दिया अपनी चतुराई से बल्लेबाज को चाल में फासाइन होने नमबाशा और ठेलने का प्रयास और गेन्स सीधा फील्लर के हाथों में पविलिन के और जातु हुए बल्लेबाज बड़े हताश बहुत ही तेज तरार क्या जरूर था पर यहाँ गेन्स की भी तारीफ करनी होगी बहुत ही निराश लग रहे हैं ऐसे कैचेज मुश्किल होते हैं कभी-कभी बहुत ही पसंद करते हैं उस दिशा में खिरना गलत लाइन और चार रन बल्ले का बढ़िया कनेक्शन और गेंद का इस सीधा हवाई यात्रपाद बढ़िया शॉट लेकिन सिंगल ही मिलेगा बहुत ही कॉन्फिडेंट अपील यहां बॉलर की और अंपायर नॉट आउट देते हुए कि उनका फेवरिट एंड होगा वल्ले का किनारा लेते हुए चार रन रोकना फुश्किल है महादी फुर्टी से मारा है इस शॉट को वाह क्या शॉट मारा है पल्ले बादे बल्ले के बीचो बीच से इस अब आप सो सकती है बहुत ही जोड़दार अपील लेकिन अपायर का इशारा नॉट आउट का मैं आप कने बनाप से भाल नॉट आप साथ्या जो अपरेल झाल आप साथ्या हाभ झाल बहुश्किल हैं नॉट का मैं जोन शुट खब स्क्राच का का मैं पुट कि आता है जए जए वियु पुट है आता है काफी नजी कि इमाम लार ये रवे लेट वे कि वर छें ऌसेेas, चरेंग! मुल आ 올ी जाका, विड़क बेता है कि जा हो से विड्सव रब इपोब कि ओम अधेन कि अंधेधङे बन स्वewब अधेड बत चेंज़ לפसे लुड़ाओ कि इस रिड्सव से लिड़ाओ विंद रो है läuft ठंस त्याँ उम hearts स्क्रीन लुए नंबा शॉट किलने का प्रयास और गें सीधा फील्डर के हातों में काफी निरास लग रहे है अगली पारी में कोशिश करेंगे कि ऐसी गलती फिर ना दौरा आए कंद्माना प्रहाग बल्लेबास का चेरान विस लाइफ वह क्या बात है बल्लेबास की अच्छी पोशिशन पर बॉल सीधा फील्डर के हाथ में निराश होकर पेवलिन के तरफ लटते हुए बहुत ही खरब शॉट सेलेक्शन ना प्लेस कर पाए ना टाइम और सीधा फील्डर के हाथ में कैच दे बैठे बहुत ही खराब गेन और ये वाइट बॉल्ल हवा में उठा पिया है और ये छे रन कोई मौका नहीं था वहाँ फील्डर के पास और वो सिर्फ बॉल को जाते हुए देख सकते थे बॉल हवा से बाते करती हुई सीधा बॉल्डी लैंग के पार छे रन ये रही पारी की आखरी गेंट आपके सामने बॉल्ल सीधा फिल्डर के हाथ में दो ही रन नहीं कर दो जुझ में बॉल्म से बीव टाए्ट से को में दो ही और बॉल्डर